Hello students, इस वीडियो में solve करते हैं, question number 5. इसमें दियावा है, point P divides the line segment joining the point A and B such that AP by AB equal to 1 by 3. If P lies on this line, find the value of K. ठीक है, ये K का value हमें find करना है. Question में क्या दियावा है, line segment दियावा है, उसका दोनों end point दियावा है, A और B. ठीक है, और उस line के उपर एक point है P, और ये point P क्या कर रहा है, इस line AB को दो पार्ट में बाट रहा है, such that AP by AB equal to 1 by 3, ratio दियावा नहीं है, question में directly ratio दियावा नहीं है, उसके बतले ये information दियावा है, AP by AB equal to 1 by 3, तो इससे हमें ratio पता चल जाएगा, AP एक हिस्सा है, तो PB दो हिस्सा हो जाएगा, तो ratio हो जाएगा 1 is to 2, लेकिन इसको हम लोग निकाल के दिखाएंगे, कैसे, AP by AB equal to 1 by 3, तो AP क्या हो गया, 1 by 3, AB, cross multiply कर दियावा है, इधर चला गया, AP पता चल गया, AP दियावा है, हमें PB find करेंगे, PB कैसे मिलेगा, पूरे AB में से AP को minus कर देंगे, AB minus AP, तो AB minus AP, AP का क्या value है, 1 by 3, एक है, LCM लेंगे 3AB minus AB, तो यह आजाएगा 2AB by 3, PB का value हमें पता चल गया, आप हमें ratio चाहिए, now, AP upon PB, ठीक है, तो AP का क्या value है, 1 by 3, AB, और PB का क्या value आया है, 2 by 3AB, यह AB, AB cancel हो गया, बच किया 1 by 3, by 2 by 3, तो इन्टू कर देंगे, तो यह हो जाएगा 3 by 2, 3, 3 कट गया, यह आगया 1 by 2, यानि क्या आगया, यह 1 by 2, यानि क्या आगया, यह 1 by 2, 2, AP upon PB equal to 1 by 2, तो यह AP upon PB, 1 by 2, यानि यह ratio पता चल गया हमें, ठीक है, इसके बाद हम लिख लेंगे, 3, point P divides AB in the ratio 1 is to 2, ठीक है, तो हमें line AB का end point पता है, ratio पता है, तो हम P के coordinate को find कर लेंगे, ठीक है, now coordinate of point P, ठीक है, तो P का coordinate, P का coordinate कैसे मिलेगा, यह 1 in 2 5, 5, plus 2 into 2, upon 1 plus 2, comma 1 into minus 8, minus 8 हो गया, plus 2 into 1, 2 हो गया, by 1 plus 2, 5 into 1, 5 plus 4 by 3, comma minus 8 plus 2, minus 6 by 3, 5 plus 4, 9 by 3 आगया, 3 और minus 6 by 3 हो गया, minus 2, तो हमें P का coordinate पता चले गया, लेकिन question में कहीं नहीं बोल रहा है कि P का coordinate find करो, हमें उसके बदले क्या find करने बोल रहा है, if P lies on this line, जो point P है वो इस line की उपर लाही कर रहा है, find the value of K, उसके बाद हम लेकिन के, since point P lies on line, जो दियावा है, 2X minus Y plus K equal to 0, therefore, point P satisfies this line, इसका मतलब क्या हुआ, कि point P इस line की उपर lie कर रहा है, तो point P इस line को satisfy करेगा, मतलब point P का coordinate उठा के, अगर हम इस line में put कर दे, यह इसको satisfy करेगा, यहां solve करते हैं इसके बाद, ठीके तो जो point P का coordinate है यह, यह 3 को हम यहां put कर देंगे X के place पे, और यह जो minus 2 है, उसको हम put करेंगे Y के place पे, तो 2X minus Y plus K equal to 0, तो 2X के place पे आगया 3, minus Y के place पे आजाएगा minus 2, plus K equal to 0, तो 2, 3 जा 6 plus 2 plus K equal to 0, तो 6 plus 2, 8, 8 उधर चला आजाएगा K equal to minus 8, तो K का value आगया minus 8, जो कि हमें find करना था, ठीक है, तो मारे question होगे complete, अगर आपको यह video समझ में आया, तो इसे comment करके जरूर बताएं, मिलते हैं next video में, next question के साथ, अगरूसर divождता है, अग lei पुदर एकट से हाूसरी आपको ऊपक्षए एंगरा एंपको फूज़जगा अछोसरीए,